नमस्कार स्वागत है आपका विहारी नूज में में रतन सेन भारती अज हम बात करेंगे परवासी मजदूरों को लेकर कुरोना महामारी के दौर में दूसरे परदेशों से आने वाले स्रमगों की पहचान की जा रही है विहार सरकारी रमसंसादन मंद्री ने जीलों के सरम अ लोहार, बढ़ाई, इलेक्रिसियन, नाई, बेलडर, पलंबर, मुर्तिकार, बुनई, सिलाई, कटाई करने वाले करीगरों को दस्ता प्रमान पत्र देकर उनका निवंधन भी कराया जाएगा इस बावाद स्रम संसाधन मंत्री जीवेस कुमार ने बताया कि ग्रामिन विका कुसल स्रमिकों का डाटा बैंक तयार करा जाएगा तकि विभिन योजनाव से स्रमिकों को रोजगार दिला जा सके उन्होंने बताया कि डेरी, पॉल्ट्री, मखाना, केला, वालीची, समेथ क्रिसी के छेतर की अन्न फसलों के उत्पादन वा उसकी प्रोसेसिंग से स्रमिक को भी दक्सा परमान पत्र दिया जाएगा परतेक जिले में 200 करिगरों को सब्ता भर का प्रसिचन दिया जाएगा फिर उन्हें कुसल कारीगर होने का दस्ता परमान पत्र सौंप दिया जाएगा दोज़ार पचीज तक राज के दस लाख पेशेवरों को प्रसिच्छन देकर धक्सा पर्मान पत्र देने का लक्ष है निस्टनल सेक्टर स्कील काउंसलिंग ने धक्सा पर्मान पत्र देने से मंधिक काजकरम को सहमती दे दी है योजना के दाइरे में आने बारे कारीगुरों को काउंसिल दोरा परमानी करन करके उन्हें सर्टिफिकेट पर दान किया जाएगा ऐसे में कारीगुरों का कार्ज अस्थल पर निवन धन भी कराया जाएगा इसमें पर सिच्छन पाए कारीगुरों का एक डाटा बैंक भी तयार हो जाएगा और फिर समाजिक सुरच्छा योजनाओं के लाव के दाइरे में भी लाया जाएगा। आपको बतादें कि पिछले साल यानि के साल 2020 में भी लॉक्डाउन के दारान करी 20,00,000,000 बिहार आये थे ऐसे में उस समय भी बिहार सरकार ने लोगों से उनके कारज के बारे भी पूछा था ऐसे में अब देखना है कि बिहार सरकार कब तक दूसरे राज्यों से आये कामगार को रोजगार दिलवा पाती है अपको बदादें कि पिछले साल 14,87,000 मजदूरों के खाते में 33,000 रूपिये दिये गए थे इसके अलावा मन्रेगा में 100 दिनों की रोजगार गरंटी की सुब्धा मिलेगी यह भी बात कही गई थी सरमकों का डाटा तयार किया गया था जो लोग बिहार में काम करना चाहते हैं उनके लिए प्रोटसाहन रासी भी दी गई थी जीवेस कुमार ने कहा कि करोना के समय दूसरे रास से बिहार आने वाले मजदूरों के लिए रोजगार की विवस्था की जा रही है सरकार ने अनुसूची जाती और नुसूची जन जात हो सकती है अभी कई ऐसी होजनाएं हैं जिसमें यह बात कही जा रही है कि जो परवासी मजदूर आएंगे उन्हें दस लाक रुपे की जो है रासी दी जाएगी ताकि वह बिहार में ही अपना ये के उद्योग सुरू कर सके बिहार सरकार के स्रम मंतराला की तरफ से लगतार इस तरह की बात है सामने आ रहें कि जो छोटे कामगार है वो बिहार में ही रहें और अपने अस्कील का इस्तमाल जो है वो बिहार में रहते हुए करें तो ऐसे में बिहार सरकार लगतार प्रवासी मजदूरों को बिहार में ही रहने के लिए कह रही है ताकि जो है वो बिहा से बाहर ना जा सके और इस पैनिक की इस्ठी में लगातार उन्हें आने-जाने से बचKEN तो ऐसे सब्सक्राइब gosh सब लेकर जो एंन सब लेकर बिहार सरकार लगातार रखने की बात कर रही है थे प्रवासी सर्मिकों लेकर खबर बिहार और बिहार से जुड़ो ही और भी ऐसे ही खबरों के लिए बने रहें बिहारी नियूज के साथ मुझे दिजिए इजाज़त नवाद